जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 22 और 23 सितंबर 2019 के कुंभ राशिफल के बारे में। जानेंगे सब कुछ विस्तार से इन दो दिनों के बारे में। 22 और 23 सितंबर का दिन आपके व्यापार के लिए, आपके करियर के लिए, आपकी एजुकेशन के लिए, आपके प्रेम के लिए कैसा रहेगा? तो आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। सबसे पहले बात करते हैं 22 और 23 तारीख के दिन कौन सी तिथि होगी, कौन सा योग बन रहा है और चंद्रमा की स्थिति कैसी होगी। सबसे पहले जानेंगे 22 सितंबर के बारे में। तो 22 सितंबर को कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, मृगशिरा नक्षत्र रहेगा और रविवार का दिन है। इस दिन व्यतिपात नाम का एक योग भी बन रहा है। इस दिन चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और सूर्य कन्या राशि में चल रहे हैं। अब जानते हैं 23 सितंबर के बारे में। 23 सितंबर के दिन कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है, आद्रा नक्षत्र रहेगा और वरियान नाम का योग बन रहा है। इस दिन सोमवार का दिन है और चंद्रमा मिथुन राशि में ही रहेंगे। तो ये तो था इन दो दिनों का पंचांग। अब जानते हैं इन दो दिनों के बारे में विस्तार से। 22 सितंबर को चंद्रमा आपके पांचवें भाव में प्रवेश करेंगे और पंचम भाव में चंद्रमा हालांकि शुभ माने जाते हैं, शुभ रिजल्ट देते हैं, लेकिन यहाँ राहु पहले से विराजमान है, तो चंद्रमा का राहु के साथ आ जाने से आपके लिए परेशानियां पैदा कर सकता है। खास तौर से बच्चों के लिए ये समय थोड़ा सा मुश्किल भरा रह सकता है। इस समय बच्चों के अंदर कन्फ्यूज़न ज़्यादा होगा, यानी वो समझ नहीं पाएंगे कि क्या कार्य उनको करना है और क्या कार्य नहीं करना है। उनको डिसीजन लेने में काफ़ी परेशानी होगी, वो एक डिसीजन पर नहीं रह पाएंगे, वो कंफ्यूज रहेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। और आपके आठवें भाव में शनि और केतु भी विराजमान हैं। हालांकि शनि मार्गी हो चुके हैं और मार्गी शनि आपके ऊपर ज़्यादा परेशानी नहीं आने देंगे, शनि आपके लिए सब कुछ ठीक करके रखेंगे। लेकिन चंद्रमा का राहु के साथ आ जाने से बच्चों की तरफ से आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अपने बच्चों की बातों का आपका अच्छे से उचित संकलन करना है, यानी अपनी बच्चों को इस समय ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत आपको होगी। तो ये समय बच्चों के लिए सावधानी भरा रहना चाहिए। अब बात करते हैं हम वैवाहिक जीवन की। तो जो जातक प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं और अपने प्रेम संबंध को शादी में परिवर्तित करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये समय अभी रुकने का है। अभी इस बारे में आप कोई जल्दबाजी ना करें, कोई भी निर्णय ना लें, अपने प्रेम संबंध को विवाह बंधन में बांधने की जल्दबाजी आप ना करें। तो यहाँ भी आपको थोड़ा सा संभल कर रहना होगा, वरना यहाँ आपके रिश्ते बिगड़ सकते हैं, झगड़ा हो सकता है, किसी भी बात को लेकर बहस हो सकती है। तो इस बात को आप अभी टालें तो आपके लिए बेहतर होगा। छोटी छोटी बातें भी आपको परेशान कर सकती हैं, छोटी छोटी बातें आपको बुरी लग सकती हैं, यानी अगर आपकी नहीं सुनी जाएगी तो आपको बुरा लग सकता है। यानी आपको कोई यदि बात मनवानी है, आपने कुछ बात बोली और वो पूरी नहीं हुई तो आप आक्रामक हो जाएंगे, आपको बुरा लगेगा, और आप मानसिक तनाव से ग्रस्त रहेंगे, मानसिक तनाव आपको हो जाएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमेशा आपकी ही बात मानी जाए। तो इस बात पर आपको ज़रूर ध्यान देना है। इस समय आपके लिए कोई रिश्ता भी आ सकता है, तो अभी आप अगर रिश्ते के लिए हाँ ना कहें तो अच्छा होगा, वरना ये निर्णय आपके लिए इस समय अच्छा नहीं हो सकता है। तो इन चीज़ों में आपको ज़रूर सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि यदि आप सावधानी बरतते हैं तो ही आप किसी भी परेशानी से बच सकते हैं, किसी मानसिक तनाव में आने से बच सकते हैं। अब हम बात करते हैं व्यापार की, कारोबार की और करियर की, और साथ ही एजुकेशन की। सबसे पहले जानते हैं एजुकेशन के बारे में। विद्यार्थियों को जो छोटे बच्चे हैं उनको इस समय काफ़ी परेशानी होने वाली है। उनका मन पढ़ाई में नहीं लग पाएगा, उनको उनका मन एकाग्र नहीं हो पाएगा। तो अपने बच्चे का यहाँ पर आपको ज़रूर साथ देना है। यदि हम बड़े स्टूडेंट की बात करें तो जो विद्यार्थी हायर एजुकेशन के लिए हैं वो इस समय अपने टीचर्स के साथ अच्छा सामंजस्य बना पाएंगे। उनके लिए ये समय ठीक ठाक रहने वाला है। यानी आप यदि मेहनत करते हैं और आप प्रयास कर रहे हैं तो आपके प्रयास ज़रूर सफल होंगे, क्योंकि शनि यहाँ आपके लिए बेहद शुभ स्थिति में है। तो शनि की कृपा से आपको यहाँ ज़रूर सफलता मिलेगी। अब कारोबार की बात जानते हैं तो जो बिजनेस करते हैं उनको यहाँ ठीक ठाक देखने को मिलेगा, यानी आपको भाग्य के भरोसे नहीं बैठना है। भाग्य के भरोसे बैठेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि शनि कर्म में है, कर्म क्षेत्र में है, तो आपको अपने कार्य क्षेत्र पर ध्यान देना होगा, अपने लिए कर्म करना होगा। जो व्यापार आप करते हैं, जिस भी कार्य क्षेत्र में आप कार्य करते हैं, उसमें आपको अपने कार्य क्षेत्र में आपको प्रयास करने होंगे, अधिक से अधिक कठिन परिश्रम करना होगा और ये परिश्रम आपको बड़ी संख्या में धन अर्जित भी करा सकता है। यानी यहाँ आपका कर्म काम आएगा, भाग्य काम नहीं आएगा। तो आपको मेहनत करनी है, हर तरह से प्रयास करना है, जिस भी कार्य को करते हैं उस कार्य में लगे रहना है, तो आपको निश्चित तौर पर सफलता ज़रूर मिल सकती है। यदि हम नौकरी करने वाले लोगों की बात करें तो नौकरी करने वाले लोगों को अपने ऑफिस में, जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, उनको अपने ऑफिस में ज़रूर संभल कर रहना होगा, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति जो है वो आपके ऊपर यहाँ शुभ नहीं बनी हुई है। तो ऑफिस में किसी से विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है, तो इससे आपको ज़रूर बचकर रहना होगा अपने कार्यस्थल पर। हालांकि एक रविवार का दिन है तो ये दिन आपका आसानी से बीत जाएगा। आप घर में लोगों से ज़्यादा ना मिलें इस दिन तो ज़्यादा अच्छा होगा, वरना आप परिवार में भी वाद विवाद की स्थितियां पैदा कर सकते हैं। यदि हम ऑफिस की बात करें, सोमवार की हम बात करें तो सोमवार आपको अपने ऑफिस में, अपने कार्यक्षेत्र में अपने सहकर्मियों के साथ नरमी से पेश आना है, अपनी वाणी पर आपको नियंत्रण रखना है। कोई किसी से ऐसा कटु शब्द ना बोलें जो आपके लिए मानसिक रूप से तनाव देने वाला बन जाए। तो अपनी वाणी पर आपको सबसे ज़्यादा यहाँ नियंत्रण बनाकर रखना होगा ताकि आप इस दिन को आसानी से गुजार सकें, क्योंकि उपाय यही है कि आप वाणी पर नियंत्रण रखें, अपना व्यवहार सरल रखें, सौम्य रखें और कोई ऐसी बात ना बोलें जो बॉस तक पहुंचे और उसको आपको वहाँ नुकसान झेलना पड़े। यदि हम गवर्नमेंट जॉब वालों की बात करें तो गवर्नमेंट जॉब वालों को संभल कर रहना होगा। गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए इस समय मानहानि का योग बन सकता है, मानहानि हो सकती है, तो संभल कर रहें। अगर संभल कर चलते हैं तो दिन बेहतर जाएगा। लेकिन अगर आपने लापरवाही की, कोई ऐसा कार्य किया जिससे आप मानहानि आप पर हो जाए या आपके वाद विवाद की स्थिति पैदा हो जाए, तो आपका दिन ये अच्छा नहीं जाएगा। तो सावधानी सबसे पहले है, हर चीज़ में सावधानी आपको बरतनी है, तो ये समय आसानी से बीत सकता है, बस आपको सावधानी रखनी है। क्योंकि चंद्रमा की स्थिति खराब होने के बावजूद, उसके साथ राहु का ग्रहण दोष बनने के बावजूद शनि आपके कर्म क्षेत्र में है, मार्गी हैं, जो आपके लिए हर क्षेत्र को, हर आपके किए गए प्रयास को सफल बना सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी 22 और 23 सितंबर का राशिफल। अब हम जानते हैं कुंभ राशि के बारे में कुछ विशेष बातों के बारे में, खासकर कुंभ राशि की महिलाओं के बारे में और कुंभ राशि के पुरुष के साथ उसकी हम विवाह के बारे में जानते हैं। तो जो कुंभ राशि की जो महिलाएं होती हैं वो बेहद धार्मिक किस्म की होती हैं और धार्मिक किस्म की होती हैं और बेहद इन्हें हम ज्ञानी भी कह सकते हैं या कह सकते हैं बौद्धिक रूप से बहुत सक्षम ये होती हैं। जिस चीज़ को ये एक बार याद कर लें उसे कभी नहीं भूलती हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो कुंभ राशि की महिला होती है उसमें जो सबसे बड़ी उसका जो अवगुण होता है वो होता है अहम की भावना, यानी इनमें अहम बहुत अधिक होता है और इनका अहम इतना बड़ा होता है कि ये उसके आगे किसी को कुछ नहीं समझते हैं, यानी अपने अहम के आगे ये किसी को बड़ा नहीं मानते हैं। अगर इनकी बात ना सुनी जाए तो ये अपने अहम, इनका अहम इनको आगे नहीं बढ़ने जाता। अगर ये गलती करें तो भी ये किसी से माफ़ी मांगने को तैयार नहीं होती हैं। इतने इनके अंदर अहंकार होता है, तो उस अहंकार को इनको ज़रूर कम करना चाहिए ताकि जीवन में आप आगे बढ़ सकें और लोगों से अधिक से अधिक मिलजुल सकें। और इसी अहम के कारण जो इनका शादीशुदा, इनका शादी के बाद का जीवन होता है वो काफ़ी उतार चढ़ाव वाला होता है। यानी अगर इनकी बात मानी गई तो ठीक है, अगर बात नहीं मानी गई तो निश्चित तौर पर इनके बीच में कहा सुनी होती रहती है। तो जो कुंभ राशि का पुरुष होता है, कुंभ राशि का पुरुष काफ़ी मिलनसार भी होता है, लेकिन क्रोध की भावना उसमें भी उतनी ही पाई जाती है। तो इन लोगों को अपने क्रोध को ज़रूर नियंत्रण में रखना चाहिए और अपने अहम को ज़रूर इन लोगों को छोड़ना चाहिए। हालांकि ये अपने परिवार के प्रति पूरी तरह से समर्पित होते हैं, अपने परिवार को कभी ये तकलीफ़ में नहीं देख सकते हैं। कुंभ राशि के जो लोग होते हैं वो अपने जीवन में बहुत कम लोगों को आने की अनुमति देते हैं प्रेम के मामले में, लेकिन जो लोग आते हैं वो भाग्यशाली भी होते हैं। प्रेम ये सबसे बहुत अच्छे से करते हैं, बस इनके अंदर एक अहम की भावना ही ऐसी होती है जो इनको आ, हर चीज़ों में आगे बढ़ने से रोकती है।
वरना ये बहुत अच्छे एक जीवन साथी साबित हो सकते हैं, क्योंकि ये अपने प्रेमी को अपने तक सीमित रखते हैं, किसी के साथ शेयर नहीं करते और बेहद रोमांटिक भी इनको कहा जा सकता है, क्योंकि जिससे ये प्यार करते हैं उसे ये, उसके लिए कुछ भी करने को ये तैयार होते हैं। इन लोगों को घर में रहना काफ़ी पसंद होता है, इन लोगों को खाना और घरेलू कामों में रुचि भी होती है। बच्चों को बहुत लाड़ प्यार करते हैं, पूरी तरह से समर्पित ये अपने बच्चों के लिए होते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ कुंभ राशि के लिए बातें। अब और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।